तो स्टूडेंट्स, अब शुरू करते हैं इस टॉपिक का C V four coordinate bond. तो चलिए समझते हैं कि co-ordinate bond क्या होता है। Co-ordinate bond को डेटिव बॉन्ड भी कहा जाता है। ये एक प्रकार का two centre two electron covalent bond होता है, जिसमें बॉन्ड बनाने वाले दो इलेक्ट्रॉन्स सेम एटम से ही आते हैं। इसको समझने के लिए हमने यहाँ पर एक एग्जाम्पल लिया है, जिसमें ए एक्स थ्री डोनर है और बी एक्सेप्टर है। बी के पास इलेक्ट्रॉन्स की डेफिशिएंसी है, वो दोनों ही इलेक्ट्रॉन्स एटम ए से जाएँगे। तो इससे जो बॉन्ड बनेगा उसको हम कुछ इस प्रकार से शो कर सकते हैं। हम यहाँ पर देख सकते हैं कि बी के पास शेयरिंग के लिए एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं था, जबकि ए के पास दो इलेक्ट्रॉन्स अवेलेबल थे। तो यहाँ पर ए और बी के बीच में जो इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग हुई है उसमें दोनों ही इलेक्ट्रॉन एटम ए ने डोनेट किए हैं। तो इस प्रकार से बनने वाले बॉन्ड को डेटिव बॉन्ड या co-ordinate bond कहा जाता है। चलिए co-ordinate bond को एक रियल एग्जांपल से समझते हैं। ये तो हम जानते हैं कि जो नाइट्रोजन है उसका एटॉमिक नंबर सेवन होता है और इसीलिए उसका जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है वो होता है one S two, two S two, two P three. अगर नाइट्रोजन तीन हाइड्रोजन एटम्स के साथ शेयरिंग करके अमोनिया फॉर्म करता है, तब नाइट्रोजन के पास दो अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स रह जाते हैं, जिनको हम लोन पेयर्स बोलते हैं। और अगर H प्लस नाइट्रोजन के साथ कंबाइन होने के लिए आता है, तब नाइट्रोजन अपने दोनों ही अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स को शेयरिंग में यूज कर लेता है और बॉन्ड फॉर्म करता है। तो यहाँ पर अमोनिया मॉलिक्यूल में नाइट्रोजन डोनर है, जबकि H प्लस एक्सेप्टर है। और यहाँ पर जो बॉन्ड फॉर्म होगा उसको हम कुछ इस तरह से शो कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अब नाइट्रोजन और बाहर से आए H प्लस के बीच में एक एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो गई है, जिसमें शेयरिंग के दोनों ही इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन ने दिए थे। इसीलिए इस बॉन्ड को co-ordinate bond या डेटिव बॉन्ड कहेंगे। और यहाँ पर जो पॉजिटिव चार्ज था उसको हम पूरे मॉलिक्यूल के ऊपर शो करते हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। आइए अब co-ordinate bond को समझते हैं अमोनिया बोरॉन ट्राइफ्लोराइड में। तो जैसा कि हम देख सकते हैं कि अमोनिया में नाइट्रोजन के पास अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन पेयर्स हैं, जबकि बोरॉन ट्राइफ्लोराइड में बोरॉन के पास इलेक्ट्रॉन्स की डेफिशिएंसी है। तो इसीलिए जब इनके बीच में बॉन्डिंग होगी तो नाइट्रोजन अपने अनशेयर्ड पेयर इलेक्ट्रॉन्स को बोरॉन को दे देगा, जिससे अमोनिया और बोरॉन ट्राइफ्लोराइड के बीच में co-ordinate bond फॉर्म हो जाएगा। यहाँ पर जो शेयरिंग के दो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो दोनों ही अमोनिया के नाइट्रोजन ने दिए हैं। स्टूडेंट्स, आपने इस टॉपिक में जो भी कॉन्सेप्ट्स कवर किए हैं उनकी समरी को यहाँ पे दिया गया है।
जैसे हमने इस टॉपिक में पढ़ा कि लुईस डॉट सिंबल्स क्या होते हैं, कैसे बनाए जाते हैं और इनसे हम मॉलिक्यूल्स को कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। हमने इस टॉपिक में समझा कि एंथैल्पी ऑफ लैटिस फॉर्मेशन किस तरह से क्रिस्टल लैटिस को स्टेबलाइज करती है। हमने यहाँ पर यह भी पढ़ा कि जो कोवेलेंट बॉन्ड्स होते हैं वो इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग से बनते हैं। और हमने ये भी जाना कि जो आयनिक बॉन्ड्स होते हैं वो मेटल्स और नॉन मेटल्स के बीच में इलेक्ट्रॉन्स के ट्रांसफर से बनते हैं। हमने इस टॉपिक में coordinate bond के बारे में भी पढ़ा है। स्टूडेंट्स, इस टॉपिक को कवर करने के बाद आप इन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ये क्वेश्चंस हैं एनसीईआरटी के टेक्स्ट क्वेश्चंस, एनसीईआरटी के एक्सरसाइज क्वेश्चंस और अवंती वर्कबुक के यहाँ पर मेंशन किए हुए क्वेश्चंस।